Hello friends, welcome to our channel current affair updated. This is Dewashish Awasthi. जैसे आपको पता होगा मैं daily current affairs का आपके सामने लेक्चर लेके आता हूं। तो आज डेट है that is eighth और 9th जुलाई, याद रखिएगा दोनों के दिन की Current Affairs मैंने मिक्स कर दी है क्योंकि दोनों के दिन इंपॉर्टेंट डेज की Current Affairs है। लेक्चर को एंड तक जरूर देखना है क्योंकि एग्जाम पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो लेक्चर को एंड तक हम जरूर देखेंगे। ओके, और जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो मैं यहाँ पर कवर कर दूंगा। ओके, वीडियो को लाइक जरूर कर दिएगा, बड़े इंटरेस्टिंग तरीके से बहुत मेहनत से मैंने पीडीएफ को बनाया है तो इसको लाइक जरूर कर दिएगा। ओके, लेक्चर स्टार्ट करने से पहले मैं आपको uh, कुछ बुकलेट के बारे में बताना चाहूंगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं मेरी दो दो बुकलेट्स आपको दिख रही होंगी। एक यहाँ पर आप देख रहे होंगे that is six month current affairs है, that is January to June, और दूसरी आपको दिख रही होगी seven month current affairs, that is January to July. Okay, अब मैं दोनों बुकलेट्स में आपको एडवांटेज बता देता हूँ क्या एडवांटेजेस हैं। ठीक है, देखिए पहली बुकलेट अगर आप लेते हैं तो इसमें आप एडवांटेज देखिए कि आपको यहाँ पर जो Current Affairs है पूरी सिक्स मंथ की current affairs properly exam perspective से यहाँ पर मेंशन की हुई है। ठीक है, तो आप इस बुकलेट को ले सकते हैं। ठीक है, कैसे लेंगे, मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपना व्हाट्सएप नंबर डाला हुआ है। ठीक है, आप उस पर व्हाट्सएप करिए, ओके, और आपको ये बुकलेट की डिटेल्स मिल जाएंगी। ओके, अब आप कहेंगे सर ये बुकलेट हमने पढ़ ली Current Affairs की सिक्स मंथ की, इसके बाद कोई और एडवांटेज? अब इसके बाद मैं आपको एमसीक्यूज भी दूंगा, मतलब वही बुकलेट्स के आपको देख सकते हैं एक्सप्लेनेशन के साथ आपको एमसीक्यू बुकलेट भी मिलेगी, जहां पर आपको सारे क्वेश्चन की आप प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। और एमसीक्यूज कितने हैं, थाउजेंड प्लस एमसीक्यूज हैं सेवन मंथ के। ओके, इसके साथ साथ आपको अदर बेनिफिट्स भी हैं, जैसे कि आप ये बुकलेट्स लेते हैं तो इसको मैं आपको कैसे प्रोवाइड करूंगा, मैं आपको सॉफ्ट कॉपी का लिंक प्रोवाइड करूंगा जहां पर हर चीजें मेरी अपडेटेड रहती है, जैसे daily current affairs हो गया है ना, वीकली Current Affairs हो गया, ये बुकलेट्स हो गई, आप इनको प्रिंट आउट करा सकते हो, बहुत ईजिली वे में आपको मिल जाएगी। सारे मेरे लेक्चर्स की, स्टैटिक जीके की हर चीजें आपको एक जगह पे अवेलेबल होगी। तो आपको करना क्या है, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स से मेरा व्हाट्सएप नंबर ले लेना है, ओके, और व्हाट्सएप पे मैसेज डाल देना, मैं आपको इसकी सारी डिटेल्स दे दूंगा। थोड़ा सा अमाउंट पे करके आपको बहुत सारे बेनिफिट्स जो हैं वो मिल जाएंगे। ओके, तो तुरंत व्हाट्सएप करिए, आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। जेन्युइन स्टूडेंट्स तो जरूर व्हाट्सएप करिएगा। ओके, चार्जेस मैं आपको व्हाट्सएप पे बता दूंगा। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, है ना। और एक और बात, आप चाहे तो एप्लीकेशन से भी बाय कर सकते हैं, याद रखिएगा एप्लीकेशन का जो नंबर है, ठीक है, सॉरी एप्लीकेशन का जो लिंक है वो भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स से मेंशन है। ओके, आप वहां से जाकर एप्लीकेशन से भी चीजों को बाय कर सकते हैं। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के लेक्चर को स्टार्ट करते हैं, देखते हैं क्या क्या चीजें एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है आज के daily current affairs में। ओके, सबसे पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन आप यहां पर देखिए, recently who led the three member judicial commission which is to investigate the stampede in Hathras during the satsang on third July 2024. Okay, आपको पता होगा सत्संग एक इवेंट हुआ था अभी जो यूपी में हुआ, जिसमें 121 अप्रोक्सीमेटली लोगों की डेथ हो गई, स्टैम्पेड हो गया वहां पर। तो उसके लिए एक जुडिशियल कमीशन स्टैब्लिश की गई है। ओके, यूपी में इंसिडेंट हुआ है, तो उसके चेयरमैन कौन है, तीन मेंबर कमीशन, उसके चेयरमैन कौन है, मैंने आपसे डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा है, who is the chairman. Options यहां पर दिए गए, I am directly going to the correct answer, में आप याद कर सको, और उनके correct answer that is Brijesh Kumar Srivastava, याद रखिए that is option number A जो है वो करेक्ट आंसर, आपको याद रखना, option number A is the correct answer. इसकी डिटेल्स मैंने यहां पर मेंशन कर रखी है, आप पढ़ सकते हैं। ठीक है, इनके साथ अदर दो मेंबर्स भी हैं जो इस कमीशन के मेंबर्स हैं, but that is not important. आपको इंपॉर्टेंट क्या है, इंपॉर्टेंट है कि इस कमेटी के चेयरमैन कौन है, वो आपको याद रखना है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभी हमारे प्राइम मिनिस्टर ने इवन उन्होंने अपने ऑफिशियल इंस्टाग्राम में भी डाल रखा है कि उनकी अभी एक विजिट होने वाला है, तो मैंने लिखा है on eighth July Prime Minister Modi left to his official visit to Russia. आप देख सकते हैं यहाँ पर उनके जो फ्रेंड है पुतिन साहब, उनके साथ उनकी फोटो भी दिख रही है आपको। तो एट जुलाई को वो निकल चुके हैं अपनी विजिट के लिए, थ्री डे विजिट है। तो रशिया और किस कंट्री की उनकी विजिट है, मैंने क्वेश्चन नहीं पूछा है। ऑप्शंस आपके सामने दिए गए। रशिया आप सबको पता है, रशिया जो हमारी बहुत अच्छा फ्रेंड भी है, और रशिया कैपिटल क्या है, दैट इज मॉस्को कैपिटल है, ओके। और सेकंड कंट्री जहां पर विजिट होने वाली, मतलब रशिया के साथ साथ और वो कहां जाने वाले, यूरोप की कंट्री दैट इज ऑस्ट्रिया। तो मतलब और रशिया और ऑस्ट्रिया, ये दो कंट्रीज में वो रहेंगे। कमेंट बॉक्स में जल्दी से मुझे ऑस्ट्रिया की कैपिटल क्या है ये आप मुझे बता दीजिए, क्योंकि इसका करेक्ट आंसर तो है that is option number A Austria है, ठीक है। तो रशिया ऑस्ट्रिया जाएंगे, ठीक है। और मोदी जी वहां पर जो जा रहे हैं, दैट इज रशिया में जा रहे हैं, तो आप देख सकते हैं ट्वेंटी सेकेंड एनुअल समिट है between India and Russia, okay. और प्राइम मिनिस्टर मोदी मॉस्को में रहेंगे, ओके। तो इंपॉर्टेंट है कि रशिया और अभी मोदी की जी की विजिट यहां पर है, ओके। अब आप मुझे बताइए, जब third time prime minister Narendra Modi बने थे, ओके, तो सबसे पहली उनकी इंटरनेशनल विजिट कौन सी कंट्री पे थी, बताइए। उनकी बहुत अच्छी फ्रेंड है, मैं आपको हिंट दे रहा हूं, जहां पर वो गए थे। कमेंट बॉक्स में मुझे आप उस कंट्री का नाम मेंशन करिएगा, सबसे पहली ऑफिशियल विजिट, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। In which city the world famous Rath Yatra of Lord Jagannath held? This is one of the famous question, easiest question. बहुत सारे मेरे उड़ीसा से स्टूडेंट्स वीडियो को देखते हैं और ये आसान सा क्वेश्चन है। Yes, the correct answer option number B, that is Puri, okay. तो याद रखिए अभी ये रिसेंटली आपको पता होगा कि on seventh July 2024, okay, Rath Yatra of Lord Jagannath, ठीक है, Lord Balabhadra, Devi Subhadra began in Puri Odisha, okay. तो आपसे लॉर्ड जगन्नाथ पे क्वेश्चन जरूर पूछा सकता है कि यात्रा कहाँ हुई। वैसे तो हर कंट्री के अलग अलग प्लेसेस में इसको कंडक्ट किया गया, but mainly it happened in where, that is at Puri, okay. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है question four. This is one of the interesting question which I could say. Recently which state, ठीक है, स्टेट की mica mines declared as child labour free, मतलब चाइल्ड लेबर फ्री हो गई हैं by the National Commission for the Protection of Child Rights NCPCR, okay. तो इसके अकॉर्डिंग याद रखिए चाइल्ड चाइल्ड लेबर फ्री हो गई है, तो कौन सी माइका माइंस ऐसा हो गई, अभी रिसेंटली डिक्लेयर भी किया गया। ऑप्शंस आपके सामने दिए गए हैं, ठीक है, किस माइंस के साथ हुआ है। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए झारखंड, याद रखिएगा, है ना। करेक्ट आंसर क्या है, that is option number A Jharkhand, okay. आपको झारखंड याद रखना है। देख सकते हैं National Commission for Protection and of Child Right declared mica mines of, याद रखिए झारखंड चाइल्ड लेबर फ्री, तो दिस इज इंपॉर्टेंट। अभी एक इवेंट भी हुआ था कोडरमा झारखंड में, जहां पर डिक्लेयर किया गया। और जो ये है that is NCPCRS की चेयरमैन प्रियंका जी हैं, इन्होंने ऑफिशियली डिक्लेयर भी कर दिया। तो ये क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। और झारखंड का भी आपको पता होगा नए सीएम भी बन गए, वापस बन गए हेमंत सोरेन, तो ये भी इंपॉर्टेंट हो जाता है कि हेमंत सोरेन सीएम है और सीपी राधाकृष्णन वहां के गवर्नर है। और रांची, और रांची क्या है, वहां की कैपिटल है। आई थिंक आपको ये चीज पता होनी चाहिए थी, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। इंडियन स्क्वैश प्लेयर ने वॉन्स टू टाइटल्स, दो टाइटल जीते हैं At recently concluded Asian squash double championship 2024 okay तो दो चैंपियन दो दो टाइटल जीते हैं, ठीक है। तो मैं आपको बताऊं, एक तो मिक्स डबल जीता है, ठीक है, और भी एक टाइटल जीता है, वो पहले बता दो। पहले बताओ ये टाइटलशिप ये हो रही चैंपियनशिप ये कहाँ हुई? ऑप्शंस आपके सामने न्यू दिल्ली में, अस्ताना में, पेरिस में, जोहर में। तो इसका करेक्ट आंसर मैं आपको सीधे बताता हूँ, सीधे याद कर लो क्योंकि क्वेश्चन आ सकता है एग्जाम में। करेक्ट आंसर है option number D, that is Johor. Johor की अगर बात करें आप कहेंगे ये कहां पर है? ये है मलेशिया में। कहां पर? मलेशिया में। और यहाँ पर हमने जो टाइटल जीते हैं वो बताया तो एक है मेंस डबल जीता है, याद रखिएगा मेंस डबल और मिक्स डबल हमने यहाँ पर इवेंट को जीता है, ठीक है। बाकी मैंने डिटेल्स भी मेंशन कर रखी है कि मिक्स डबल में हमारे अभय सिंह और जोशना जो है उन्होंने पार्टिसिपेट किया था, ठीक है। तो आप इसको पढ़ सकते हैं अगर आपका टाइम हो, बट ये याद रखना ये इवेंट कहाँ हुआ है, that is more important. Okay, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। Recently this is interesting question, ठीक है। Recently Dhruv Sitwal win 2024 Asian billiard championship in Riyadh Saudi Arabia by defeating, किसको हरा के बने? मैं जनरली बताता हूं, कभी बिलियर्ड्स का आंसर आए ना तो पंकज आडवाणी आंसर लगा दो, बट इस बार पंकज आडवाणी खुद हार गए। फाइनल जीता किसने? ध्रुव सितवाल ने जीता है। तो दिस इज इंटरेस्टिंग कि देखिए इस बार पंकज आडवाणी डिफीटिंग में है, ठीक है। तो correct answer option number A है पंकज आडवाणी। डायरेक्टली पूछा जाएगा, इस बार यही पूछ सकते हैं 2024 एशियन बिलियर्ड चैंपियनशिप 2024 किसने जीती है? You have to mark the answer, that is Dhruv ने जीती है। आपको ये आंसर मार्क करना पड़ेगा। ओके, आप ये डिटेल देख सकते हैं, ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ जून से लेकर फिफ्थ जुलाई तक ये इवेंट चला और इस इवेंट को याद रखिए कहाँ हुआ, that is Riyadh Saudi Arabia में। ओके, चलिए next question, question number seventh, which ministry initiated project PARI? PARI का फुल फॉर्म क्या है? Public art of India. Okay, to beautify New Delhi, New Delhi को ब्यूटीफाई किया जा रहा है on the occasion of forthcoming, मैं बता दूं 46 सेशन होने वाला है और वर्ल्ड हेरिटेज कमेटी मीटिंग, जो आपको बताऊं यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज कमेटी मीटिंग का जो होने वाला है ट्वेंटी फर्स्ट जुलाई से मैं बता दूं थर्टी जुलाई तक होगा और प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी इसको इनॉग्रेट भी करेंगे। दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। तो ये जो प्रोजेक्ट होने वाला है, ठीक है, जो कि न्यू दिल्ली में होगा, ठीक है, तो इसके लिए देखिए ब्यूटीफाई करने के लिए एक प्रोजेक्ट लॉन्च किया है, प्रोजेक्ट परी, सॉरी प्रोजेक्ट परी जो है वो लॉन्च किया गया है बिकॉज ऑफ दिस मीटिंग, जो 46 सेशन मीटिंग होने वाली यूनेस्को की। तो प्रोजेक्ट परी किसने लॉन्च किया है? ये लॉन्च किया है मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर ने। तो करेक्ट आंसर क्या है? That is option number A, ministry of culture. याद रखिएगा, मैंने अभी ये बताया ट्वेंटी फर्स्ट जुलाई से थर्टी फर्स्ट जुलाई तक होगी फोर्टी सिक्स सेशन की मीटिंग जो न्यू दिल्ली में होगी। ओके, प्राइम मिनिस्टर मोदी इसको खुद इनॉग्रेट करेंगे। तो यूनियन मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर ने इसके लिए ब्यूटीफाई करने के लिए दिल्ली को उन्होंने प्रोजेक्ट लॉन्च किया, प्रोजेक्ट परी। कमेंट बॉक्स में बताओ यूनियन मिनिस्टर ऑफ कल्चर अभी at present who is the minister of union minister of culture, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करेंगे। ओके, चलिए next question number eight, it's one of the easiest question. Which state won best agriculture state award for 2024? Agriculture का सबसे अच्छा अवार्ड, बेस्ट एग्रीकल्चर अवार्ड किसको मिला है? अब लोग सोचेंगे सर मध्य प्रदेश को मिला होगा ये अवार्ड, क्योंकि मध्य प्रदेश एग्रीकल्चर बहुत आगे है। पर इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन में ए है, दैट इज महाराष्ट्र। याद रखना महाराष्ट्र को ये अवार्ड दिया गया है, ठीक है। और अभी ये टेंथ जुलाई को न्यू दिल्ली में एकनाथ शिंदे जी जो सीएम है वो ये अवार्ड भी कलेक्ट करेंगे। ओके, तो इंपॉर्टेंट है, महाराष्ट्र का अवार्ड मिला है। मुंबई कैपिटल है महाराष्ट्र की, एकनाथ शिंदे जो है वो सीएम है और रमेश बेस जो है वो एट प्रेजेंट गवर्नर है। Okay, next question number ninth में आते हैं।
Recently which institute signed an agreement with Indian Register of Shipping to develop, क्या डेवलप करना है? A ship trajectory prediction tool aimed at improving maritime safety. तो मैरीटाइम सेफ्टी के लिए याद रखिएगा that is Indian Register of Shipping जो है वो एग्रीमेंट साइन कर रही है। किसके साथ ये एग्रीमेंट साइन किया जा रहा है? ऑप्शंस दिए गए, जनरली आप देखते हैं आईआईटीज के साथ साइन किया जाता है और करेक्ट आंसर है option number B, that is IIT Bombay. तो याद रखना है आईआईटी बॉम्बे जो है वो करेक्ट आंसर है, ठीक है। आप यहाँ पर देख सकते हैं आईआईटी बॉम्बे और Indian Register of Shipping that is IRS जो है वो ये उन्होंने अभी रिसेंटली आप देखेंगे उन्होंने पार्टनरशिप की है regarding maritime safety. Okay, next question, question number tenth, recently where was the global conclave on plastic recycling and sustainability inaugurated? So this is a direct question कि ये कहाँ पे हुआ। डायरेक्ट क्वेश्चन इस तरह का आता है, you have to mark the correct answer कि कहाँ पे हुआ है, ठीक है। और ये आप देख सकते हैं, डेट भी आप देख सकते हैं, that is four to seven July तक ये हुआ, और ये हुआ है that is at correct answer that is at New Delhi. आप देखिए जनरली न्यू दिल्ली में ही इवेंट्स होते हैं, न्यू दिल्ली में भारत मंडपम में जो है वहां पर इवेंट्स हो रहे हैं, तो भारत मंडपम न्यू दिल्ली में इवेंट हुआ है। ओके, नेक्स्ट है, अब आपको इंटरेस्टिंग बता दूं, मैं अभी बजट का भी वीडियो बनाऊंगा, यूनियन बजट का वीडियो बनाने वाला हूं, ठीक है। तो on which day union budget 2024-2025 will be presented. अब कुछ लोग कहेंगे सर बजट तो मार्च में आता है, क्योंकि इस बार इलेक्शन ईयर था इसलिए इंटरिम बजट आया था वहां पर, मेन बजट जो है वो अब आएगा जो नई गवर्नमेंट पेश करेगी, तो उस पर आप देखें बहुत सारे चेंजेस आने वाले हैं, तो उस बजट को हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। कब ये बजट रखने वाली है सरकार, मैं बता दूं ट्वेंटी सेकेंड जुलाई से बजट सेशन स्टार्ट होगा, है ना, और बजट को रखा जाएगा ट्वेंटी थर्ड जुलाई को, है ना, और निर्मला सीतारमन इस बजट को रखेंगी। सो करेक्ट आंसर है that is option number A twenty third July. Okay, आप यहाँ पर देख सकते हैं बजट सेशन कब से कब तक चलने वाला है, दैट इज ट्वेंटी सेकेंड जुलाई से लेकर आप देख सकते हैं बारह अगस्त तक, याद रखना है ये इवेंट चलेगा। और पहला बजट होगा इस एटीन्थ लोकसभा का, और Nirmala Sitharaman will become the first finance minister to present seven consecutive budget. याद रखिए लगातार सात बजट कंसेक्यूटिव रखने वाली वो पहली फाइनेंस मिनिस्टर हो जाएंगी। ओके, इन पे भी बहुत से मीम्स और ट्रोल्स होते रहते हैं इनके बारे में, बट आपको एग्जाम पर्सपेक्टिव से याद रखना है कि कब से कब तक बजट सेशन है। ओके, तो मेन बजट आने वाला है। ओके, चिंता मत करो, उस पर भी एक डिटेल वीडियो बनेगा। Next question number twelfth, who became the first female finance minister of UK? UK की पहली फाइनेंस फीमेल मिनिस्टर, अब देखिए अभी मैंने बताया हमारी भी फाइनेंस मिनिस्टर फीमेल है, यूके में भी अब पहली बार ऐसा हुआ है कोई फीमेल बन गई है। आप उनकी इमेज देख सकते हो अगर आप याद करना चाहते हो, ये उनकी इमेज है। ओके, और इनका करेक्ट आंसर है option number A, Rachel Reeves. याद रखिए करेक्ट आंसर ऑप्शन ए है, रेचल रिवीस जो है उनका करेक्ट नाम है। अभी आपको पता होगा नए पीएम भी बने हैं, कहाँ के? ब्रिटेन के ऋषि सुनक को हराया उन्होंने, और नए पीएम जो बने हैं दैट इज केयर स्टार्मर। याद रखिएगा केयर स्टार्मर जो है लेबर पार्टी से बिलोंग करते हैं और वो अभी नए पीएम बने हैं यूनाइटेड किंगडम के। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्टीन, इंटरेस्टिंग है। With whom has DRDO develop indigenous light tank Zorawar? याद रखिए जोरावर एक लाइट टैंक है, इसको डीआरडीओ ने डेवलप किया, किसके साथ मिलकर डेवलप किया? दिस इज इंटरेस्टिंग क्वेश्चन कि किसके साथ मिलकर डेवलप किया है, और इसको मिलकर डेवलप किया एल एन टी के साथ। आपने एल एन टी कंपनी सुनी होगी, लार्सन एंड टर्बो, ओके, तो उसके साथ मिलकर इन्होंने डेवलप किया। आप डिटेल्स यहाँ पढ़ सकते हो, बट डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा कि ये जोरावर क्या है, ये भी पूछ सकते हैं आपसे। तो याद रखिए इंडिजीनियस लाइट टैंक है, इस तरह भी क्वेश्चन हो सकता है, और उल्टा भी हो सकता है किससे मिलकर डेवलप किया, तो DRDO and L N T. Okay, next question number fourteen है, recently which state government has launch Mitra one initiative? Mitra one initiative जो है वो किस स्टेट गवर्नमेंट ने लॉन्च किया? ऑफकोर्स प्लांटेशन से रिलेटेड होगा। मैं बता दूं उत्तर प्रदेश और नेपाल की बॉर्डर पे प्लांटेशन किया जाने वाला है, तो ऑफकोर्स ये उत्तर प्रदेश ने लॉन्च किया होगा। यूपी के आपको सीएम दिख रहे होंगे योगी आदित्यनाथ, तो correct answer option number C है। देख सकते हैं आप कि आ, इसको जो लॉन्च किया गया, आप यहाँ पर देख सकते हैं जो लगाया जाएगा उत्तर प्रदेश और नेपाल की बॉर्डर पे लगाया जाएगा। ओके, चलिए, और उत्तर प्रदेश की कैपिटल है लखनऊ, और योगी आदित्यनाथ वहां के सीएम हैं, और आनंदीबेन पटेल जो है वो एट प्रेजेंट गवर्नर है। ओके, कमेंट बॉक्स में मुझे बताओ उत्तर प्रदेश में, उत्तर प्रदेश की राज्यसभा सीट्स कितनी है, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करोगे उत्तर प्रदेश की राज्यसभा सीट्स कितनी है। Okay, next question number fifteen, interesting easy question. Again बहुत से लोग मेरा वीडियो देखते हैं उड़ीसा से, उनके लिए इजी क्वेश्चन होगा। रिसेंटली आपके स्टेट में द्रौपदी मुर्मू जी ने विजिट किया हिस्टोरिक उदयगिरी केव्स को, उन्होंने विजिट किया है। आपको पता है उदयगिरी केव्स हाथी गुम्फा इंस्क्रिप्शंस के लिए बहुत फेमस है, हाथी गुफा, हाथी गुफा इंस्क्रिप्शंस के लिए बहुत फेमस है, जो मैंने पढ़ाया भी हुआ हिस्ट्री में, तो ये भी वहां पर विजिट भी किया इन्होंने। किस स्टेट में है? और this is one of the easiest question, that is Odisha में। ओके, आप यहाँ देख सकते हैं, मैंने लिखा भी है Udayagiri caves are famous for their Hathi Gufa inscription. याद रखिए हाथी गुफा इंस्क्रिप्शंस के लिए फेमस है, जो कि ब्राह्मी स्क्रिप्ट में है। ओके, तो ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है, ये इंस्क्रिप्शंस कहां पर है, तो Udayagiri caves that is at Odisha. Okay, Odisha की बात करें तो भुवनेश्वर कैपिटल है, और चरण मांझी जो मोहन चरण मांझी जो है एट प्रेजेंट याद रखिएगा वहां के सीएम है, और रघुवर दास जो है वो एट प्रेजेंट गवर्नर है, तो गवर्नर भी आपको पता होने चाहिए। Okay, next question number sixteen interesting है। ओलंपिक्स मैंने अभी आपको देखा होगा, मैंने डिटेल वीडियो बनाया, आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। एक और क्वेश्चन ओलंपिक्स में अपडेट आ गई है, with whom Indian Olympic Association ने पार्टनरशिप की है फॉर ओलंपिक गेम्स। ओके, किसके साथ पार्टनरशिप की, ऑप्शंस आपके सामने दिए गए हैं। मैं बता दूं उन्होंने की है बीपीसीएल के साथ। किसने की है? बीपीसीएल के साथ। और बीपीसीएल से आपको सबको पता होगा भारत पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड के साथ उन्होंने पार्टनरशिप की है। ओके, एग्रीमेंट साइन हुआ इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन का as official principal partner Paris Olympic से लेके जो 2028 में लॉस एंजलिस का होने वाला है यूएस में, तब तक के लिए उन्होंने पार्टनरशिप की है। और इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन के जो प्रेसिडेंट हैं उन्होंने थैंक किया है, जिनका नाम है पीटी उषा, और बीपीसीएल को उन्होंने थैंक यू भी बोला है। ओके, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, रीडेजिग्नेट हो गए हैं as a MD and CEO of LIC. LIC life insurance corporation की अगर बात करता हूं तो वापस से एमडी बन गए हैं, कौन है? और इसमें चेंज करने की जरूरत नहीं है, करेक्ट वही आंसर है, दैट इज पहले जो पढ़ाया हुआ है सिद्धार्थ मोहंती। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन ए है सिद्धार्थ मोहंती। मैं बता दूं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ओनर है इसकी, और फर्स्ट सितंबर 1956 में फॉर्म हुआ था। हेडक्वार्टर एलआईसी का मुंबई में है, कहां पर है? दैट इज एट मुंबई। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट है पहली बार सेक्रेटरी लेवल मीटिंग हो रही है between the defence ministers ministries of India and Democratic Republic of Congo. तो पहली बार हो रहा है secretary level meeting between the defence ministries of India and Democratic Republic of Congo के साथ हुई है। कहां पर हुई है ये? uh, सबसे पहले मुझे बता दो डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो जो है, जो अफ्रीका की कंट्री है, उसकी कैपिटल क्या है? या आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताओ उसकी कैपिटल क्या है। ओके, और ये मीटिंग हुई है न्यू दिल्ली में। जनरली ये जो मीटिंग्स होती हैं आपको न्यू दिल्ली ही आंसर लगाना होता है। न्यू दिल्ली में मीटिंग अब रिसेंटली कंडक्ट की गई है। ओके, नेक्स्ट है हु हैज बीन, अच्छा आपको पता होगा डीआरसी में पहली बार वुमेन प्राइम मिनिस्टर भी अपॉइंट हुई हैं, ठीक है, ये भी आपने न्यूज में सुना होगा, तो हो सके तो उनका नाम भी मेंशन कर दो अगर आपको याद है तो, तो मेंशन कर दो। पहली बार वुमेन पीएम है वहां की। Who has been appointed as chief justice of Jharkhand high court? Jharkhand high court के नए चीफ जस्टिस अपॉइंट हो गए हैं, आपको नाम बताना उनका क्या है, तो इट्स बिकम वेरी डिफिकल्ट। अभी मैंने आपको बताया था शील नगू का, मैंने लास्ट क्वेश्चन में बताया था, याद होगा आपको, मैंने पंजाब और हरियाणा का इनको बताया था कि ये चीफ जस्टिस अपॉइंट हुए हैं, बट झारखंड के जो अपॉइंट हुए हैं वो हैं विद्युत रंजन सरंग, आप यहाँ पर देख सकते हो उनका नाम मैंने लिख रखा है, विद्युत रंजन सरांगी जो है वो याद रखिएगा, he has been appointed as chief justice of Jharkhand high court. तो करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर बी है। ओके, नेक्स्ट है ये, this is very interesting question, okay, क्योंकि मैं बहुत दिनों से एफएटीएफ के बारे में पढ़ा रहा हूं आपको, बट एफएटीएफ की जो प्रेसिडेंट है वो चेंज हो गए हैं। मैं आपको बता दूं, रिसेंटली एलिसा दे एंडा मद्राजो, ठीक है, ये अपॉइंट हुई हैं एज अ, मतलब इन्होंने एज्यूम किया as a presidency of FATF, financial action task force for two years, मतलब july 2024 से लेके जून 2026 तक यही प्रेसिडेंट रहेंगी। ये जो पर्सन मैंने आपको वुमेन दिखा रहा हूं, है ना, तो टी राजा हम पढ़ते थे तो वो अब नहीं है, ओके, अब ये नए अपॉइंट हो गई हैं। तो कौन सी कंट्री से है? ये है मेक्सिको से। सो करेक्ट आंसर है that is option number B, Mexico. याद रखिएगा पहले मैं पढ़ाता था कि जो टी राजा कुमार है सिंगापुर के, वो थे, बट अब वो हट गए हैं, याद रखिएगा। एफएटीएफ के नए आ गए, एफएटीएफ का हेडक्वार्टर भी पता होना चाहिए आपको, पेरिस फ्रांस में है। जी सेवन ने मिलकर इस ग्रुप को बनाया था जो कि जुलाई 1989 में स्टैब्लिश हुआ था, और अब इसकी नए प्रेसिडेंट अपॉइंट हो गए, उनका नाम आपको याद रखना, she belong to Mexico. Okay, next, recently who won British Grand Prix 2024? British Grand Prix 2024 किसने जीता है? ये उनकी इमेज है और इनका नाम आपको बता देता हूं, डायरेक्ट करेक्ट आंसर ऑप्शन में डी है, that is Lewis Hamilton. Okay, और he became the first F one driver to win on any track nine times, तो ये भी इसलिए बहुत फेमस हो गए हैं, इसलिए ब्रिटिश ग्रैंड प्रिक्स आपसे पूछी जा सकती है। Okay, who will lead 28 member squad in Paris Olympics 2024? मैं बता दूं आपको, फील्ड और ट्रैक एंड फील्ड को लीड कर रहे हैं, ये एथलेटिक्स को लीड कर रहे हैं। बड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि कौन लीड करने वाला है हमारे 28 member squad track and field को, 28 मेंबर्स एथलेटिक्स में है, कौन लीड करेगा? उनको लीड करने वाले हैं हमारे गोल्ड मेडलिस्ट जिन्होंने हमको 2020 के टोक्यो ओलंपिक्स में गोल्ड जितवाया था, Neeraj Chopra. So correct answer that is option number A, Neeraj Chopra. Okay, तो ये क्वेश्चन आ सकता है आपके एग्जाम में, ठीक है।
Next, Durand cup recently news है, is associated with which sports, किस स्पोर्ट्स से रिलेटेड है एक्चुअली इसलिए न्यूज में क्योंकि दुरंत कप स्टार्ट हो गया है और थर्टी फर्स्ट अगस्त तक चलेगा, चिंता मत करो। उस टाइम पे जब रिजल्ट आएंगे तो मैं बता दूंगा किसने जीता है, बट अभी ये इवेंट स्टार्ट हुआ है और ये इवेंट किस स्पोर्ट्स से रिलेटेड है, ये इवेंट है फुटबॉल से रिलेटेड। तो करेक्ट आंसर क्या है, that is option number A football. Okay, और आप देख सकते हैं ये इवेंट जो है 27 जुलाई से स्टार्ट हो गया और थर्टी फर्स्ट अगस्त तक चलेगा। एशिया का ओल्डेस्ट फुटबॉल टूर्नामेंट है। अब जब इसको जो जीतेगा वो हम डिस्कस करेंगे, अलग अलग जगह मैचेस हो रहे हैं इसके, देखते हैं फाइनल कौन जीतता है इसका, ओके, और उस पर हम डिस्कशन करेंगे जब फाइनल हो जाएगा तो। ओके, तो यहाँ पर आपने देखा होगा मेरे जितने भी क्वेश्चंस थे, एमसीक्यूज थे, वो यहाँ पर कवर हो गए हैं, ठीक है। अब मैं आपको एक चीज़ फिर से बता दूं, जाते आते फिर से बता दूं कि ये सारी चीज़ आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये जो बुकलेट्स हैं, है ना, यहाँ पर लास्ट सिक्स मंथ की Current Affairs की बुकलेट, आप यहाँ देख सकते हैं एमसीक्यू की बुकलेट, ये सारी चीज़ें मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है। इसके साथ साथ daily current affairs, weekly current affairs, ये सारी चीज़ें आपको मिलेंगी। करना क्या है याद रखिएगा, नीचे मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपना व्हाट्सएप नंबर डाल रहा हूँ और कॉलिंग नंबर अलग है, याद रखिएगा। तो व्हाट्सएप कॉलिंग नंबर दोनों में डाल दूंगा, ठीक है। आपको अगर कॉल करना तो आप कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सएप करना, व्हाट्सएप पे आपको तुरंत रिप्लाई मिल जाएगा। इस बुकलेट्स मिलेंगे आपको, याद रखिएगा, थाउजेंड प्लस एमसीक्यू सब आप सॉल्व कर सकते हो, याद रखिएगा, ठीक है। इसमें हर चीज़ें आपको अवेलेबल होंगी, है ना। प्लस मैं आपको आगे जितनी मेरी Current Affairs की क्लासेस आती हैं, आप देखते होंगे मेरी बहुत सारी क्लासेस आती हैं, वो सारी क्लासेस आपको मिलती रहेंगी, ओके। याद रखना आपको सारी क्लासेस मिलती रहेंगी, सारी पीडीएफ मिलती रहेंगी। आगे मेरी, अ, डेली, वीकली, टॉपिक वाइज सबको आपको एक जगह में प्रोवाइड कर दूंगा। थोड़े बहुत चार्जेस हैं, व्हाट्सएप पे मैसेज करो, उसके मैं आपको चार्जेस बता दूंगा, आप वो चीज़ें मिल सकती हैं। याद रखिएगा आप, अ, मेरे कोर्सेज को भी एनरोल कर सकते हो, मेरे नोट्स अवेलेबल हैं, मेरा एप्लीकेशन का लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रहा हूँ। एप्लीकेशन का नाम है देवाशीष क्लासेस, वहां से भी आप नोट्स बाय कर सकते हो। If you want to buy the notes, if you buy to buy, if you want to buy current affairs classes, आप वहां से भी बाय कर सकते हो। आप चाहो तो व्हाट्सएप पे भी मैसेज कर सकते हो। मैं आपसे एक रिक्वेस्ट जरूर करूंगा कि एक बार आप जाकर मेरे एप्लीकेशन में जाकर जरूर नोट्स के सैंपल जरूर चेक करिएगा, आपको पता चलेगा कितने अच्छे लेवल के हमने नोट्स बनाए और आपके लिए बहुत बेनिफिशियल होंगे वो नोट्स, ठीक है। हर सब्जेक्ट के पॉलिटी, ज्योग्राफी, हिस्ट्री क्लासेस भी अवेलेबल हैं, तो एक बार ऐप को जरूर आपको विजिट करना पड़ेगा और आपको नोट्स और क्लासेस चाहिए हैं तो, ओके। याद रखिए यूपीएससी के कोर्सेज हैं, स्टेट सर्विसेज के कोर्सेज हैं, सारे सब्जेक्ट के कोर्सेज आपको सिलेबस के कोर्सेज मिल जाएंगे, जनरल स्टडीज के क्लासेस मिल जाएंगी। उसके लिए एक बार ऐप को आपको विजिट करना पड़ेगा। याद रखिए लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर रहा हूँ, ओके। मेंस की क्लासेस सब कुछ अवेलेबल है, ओके। यहाँ पर हमारा लेक्चर कंप्लीट होता है। आई होप आपको लेक्चर समझ में आया होगा। कोई डाउट क्वेरी आप कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट कर सकते हो। प्लीज व्हाट्सएप पे जरूर मैसेज करें। If you want our, uh, current affairs, uh, के आपको पीडीएफ चाहिए हो तो आप जरूर व्हाट्सएप मैसेज करिए। थोड़े से चार्जेस पे आपको लाइफ टाइम वैलिडिटी दूंगा, फ्यूचर की भी मिलेंगी, पास्ट की भी मिलेगी, प्रेजेंट की भी मिलेगी, सारी Current Affairs आपको एक साथ में यहाँ पर प्रोवाइड कर दूंगा, ओके। सो तुरंत व्हाट्सएप करो, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर दिया हुआ है। और वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक जरूर करो, चैनल को सब्सक्राइब करके रखो और हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन कर लेना, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं मेंशन कर रहा हूँ। तो थैंक यू एवरीवन। और याद रखिएगा जितनी पुराने लेक्चर्स आए उन सबकी पीडीएफ वहां पर अपलोड हो गई है, जाकर जिन्होंने बाय किया हुआ वो वहां पर चेक कर सकते हैं, ओके। थैंक यू एवरीवन। जय हिंद, जय भारत, जय जगन्नाथ।